हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम टू ओन्लाइन एज्जुकेशन, जीवन प्रिग्मिद्यालाई प्रिव्यू वीडियोज में हमने लेसन नमबर वन कम्प्लीट किया, एक्सराइज भी की तो आपने एक्सराइज लिखी है ना अपनी मुख में अब हम सेकेंड लेसन माई फेमिली स्टाट करेंगे वी यूजरी लाइव वीथ अवर फेमिलीज, हम अमारी फेमिली के साथ रहते हैं आपने वीकी वं भी करेंद लेसन नमबर वीथ यूजरी फेमिली अवर रहते हैं वी यूजरी वीथेमिली यूजरी लाइज लोह है जिनहें हम जानते हैं हमारे जिस्तदार हैं All our relatives may or may not lie with us हम एक दुसरे के रिष्टदार भी है ना हम उनके साथ रहते हैं उनके साथ नहीं रहते हुए भी उनके रिष्टदार हो सकते है But together they all make up our family Remember we do not usually call the people in our family By their names The people in our family by their names Not usually मतलब की हम हमारी family में जो member है उन्हें नाम लेकर नहीं पुकारते हैं न We call them according to their relation to us हमारे जो relation होते हैं हम उस हिसाब से हम उन्हें बुलाते हैं जैसे की मामा, मामी, दादा, दादी, नाना, नामी, पापा, ममी, भाई, बेन वैसे हम उनको नाम से तो नहीं बुलाते हैं हम ऐसे केर कर बुलाते हैं हमारे जो ममी पापा होते हैं न, वो ही बच्चों की केर करते हैं वो उनकी जिम्मेदारी हैं मतलब की हमारे मदर और फादर जो होते हैं उनके मदर और फादर को हम ग्रेंट पेरेंट्स बुलते हैं अबर मदर पेरेंट्स आर अबर मेटर नल ग्रेंट्स बुलाते हैं अबर फादर जो हमारे ममी के जो ममी पापा होते हैं उनको दादा दादी बुलाते हैं So students, next part अब हम next part में मिलांगे Bye